गुड मार्निंग दोस्तों मैं होगे मिंग ट्रावलेंड यार यह सुबह के साथ बज़े का टाइम है रात मैं इस घर में रुका था यहां पर लतीव भाई की सिस्टर का घर है यह कल रात की पूरी काहनी आपने पिसले एपिसोड में देखी होगी आज अगला दिन है अभी यह भी बस सो करके उठे हैं आठ बजे चलूँगा यहां से जैसल मिर जाने के लिए याद है काउट सर्फिंग पर जो रिक्वेस्ट आई पर इतने रिक्वेस्ट दे करके मैं थोड़ा है था आज जा करके और रिक्वेस्ट के पिछे की सच्चा ही जानेंगे कि वो कहानी ह पारी बारे से तुनों की लोकेशन मंगा लेंगे और उसके बाद दोनों से मिलेंगे और देखेंगे कि क्या ऑप्शन बेटर है स्टेः करने के लिए मैं और लतीफ भाई जा रहे हैं इनका फार्म हूस देखने जो यहां से कुछी दूरी पर है सुब का वॉक भी हो रहा है और साथ-साथ के देखने का मोका भी मिल रहा है मैं चल रहा हूं यहां रेत में क्योंकि मुझे इस पे चलने पे मज़ा रहा है और वो चल रहे हैं पट पर अब जाए जो नहीं देखा वो जीरा जीरे की फसल और इस सब गोल तो कभी सोचा भी रहा लगता था वह कैमिकल ही कोई सफेज सफेद पेगिस्तान की इमेज बदल गी है जो मैं सोचता था प्राजस्थान के बारे में वैसा नहीं है पहले कहते है था नहीं है पाने की अब कोई किलत नहीं है और हर्याली नजर आती है आपको खेत हैं फसल हो रही है अभी पूरे साल फसल होती है अलगले फसले हर भाए खेती यहां पर बारह मसी है यह है एंट्रेंस यहां से खेत में जाने के लिए सरसोने बंद कर दिया राष्टे को दोनों तरफ फैल रही है जगर है तो क्यों नहीं मेरे इस तरफ सूरज उग रहा है और यह हम सरसो के खेट को पार करके आगे की तरफ बढ़ रहे ताकि आपको दिखा सके इस सब गोल की खेती और जीरे की खेती फसल कैसी दिखी है मैं तो पहले बारे सुन रहा हूं कि अगे गो पार कर लिया अब हमाएं दूसरे खेत में यह रेकिस्तान है जिसे आप रेकिस्तान बोलते हो यह राजोस्थान है इमेजी बदल गई राजोस्तान को ले आते खेत मेरे जडरी वर्लब करीब-करीब 5-5 फूट उची सबस्तों गी है जो हम राश्ते में देख रहे थे जो फाउंटेन के थूरू यहां पर सिचाई कर रहे आती है उसमें इस पाइब का रूल है इस पाइब को आप खेट में बिशा रहेते हैं और यह है वो खोवारा देखे इस तरह से इसमें एक सॉकिट लगाया गया है और यहां पर इसके फिर सिचाई होती है और इस खेट से बाहर निकलते ही हम पहुंच गये हैं एक और खेट में और यह क्या होगा है यहां पर इस बोल का छोटा सा घाश जैसा देखने वाले पौधा यह है तो अभी इसमें फूल के लेगा तो ऐसे खिल जाएगा यहां बड़ा इतना ही इतना बड़ा होता है इतना बड़ा होता है यह सब्सक्राइब जाएगा इसमें निकलेंगे बहुत सारे जैसे जवार का वह खिलती उपर हाँ जवार का भी ऐसे खिलता है लंबा हो यह जन्नेत कि अधिक कैसे हैं तो यह इस तरह के यहां पर घर बनाए जाते हैं यह मारवाड़ी दिसी घर है हां तो एक बार दिखाएंगे मिलकू हां अंदर आगा तो यहां पर दिवार जब पत्थर से बनी उपर सिमेंट लगा दिया है अच्छा यह इसने बनाते हैं यह का होती है अच्छा ईया है अच्छर एट तो आप उपर फिर बांस इख यह लग्ड़े के लक्डे दाल करके अंच्या शु आपर फीर चया सिब्स ड़कडे़ नियु करैंद ड़के अथे लग्ड़े बनाते यह लग्ते डालकर श enig दाल के इंपर जी बैठने के लिए समान रखने के लिए बन गया राजाओ के महल में चार पही कितनी सी रखते हैं अभी मैं गया था जोना गड़ विकाने हैं तो गाइड बता रहा था कि यहां पर जान बुझ किया जो प्रलंग या छोटे बनाए जाते हैं ताकि कि उसके दीचे छिप्ट ना स अबने देखा होगे जब तो इतनी सीजिवॉ टी एही आदमने की पार मने कु सकता है उसके पिछे का लोजिक ग benefiting ने बताया जब अगर के व्यवा संद कर अपर खड़ी मुना चार गया ही थे यह यह तो दोस को कौन मारेगा एक खड़ा हो गया सीडियों पर आतू उपर अलो जी बाहर से दिखता है ऐसा चाई बड़ी स्वाज मनाते है आप लोगी बहुत अच्छी है और यह वह पाइप जारी इससे से चाई होती है आगे दहां मैं जड़ा राउंड लगा का है आपक जोगरा देखाए था कि रमर्म जी अप कर लीजी जोगराए तैया मैं तो इधर देखा है निट है बंचटाच से तेंड कि धड़ाई है तेंड चीटी और चांड है अजय के कहाले… जालो इज फिलिए आड़ा आंडी तर जाड़ी आंडी काल जाली माली आडी अफ्या माली तो साल वामा ता मेरा को अशेद को फ्टेकरा कोड़ी क Achy community जासका जाएबाली के वही है सप्वेद वही है किसी का नाम बताँ खाएब? यहां बेद आप स्ब्सकी और बारे जाए Figit तर शुन्सा जुटमी हो जाए door ढपे मिदेश अगाल मिदेश हो जाग क्या नाम अपका? एककवाऊ अपकाइ? नाबत नाबतै शेन मान और ढपे मिदेश तहीडाई ने जाएंग क्या हैलो ठड़ने हुआ हेलो हाथ मिला हाथ दे हाओ दे ऐसे हाथ मिलाने है ठीक है सोजाओ पी आपके क्या नामी अमरुदेन हम इतना में अशा लगा मिलके आपपर और लोजिक्स तरह से आपको यह एपिसोड पसंद आया होगा पुराना एपिसोड मैंने राइट में टॉप कॉनर टॉपर की तरफ दिया है और अगर आप पूरी सीरीज देखना चाहते हैं जिसमें मैं चंडिगर से उस्टेले की तरफ जा रहा हूँ तो यह नीचे की तरफ देख सकते हैं चलिए अपना ख्याल रखिये मिलेंगे बहुत जल्दी वाई वाई दोस्तों